Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ को डिस्कस करने वाले हैं जिनका मई मंथ में निधन हो गया। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को लाइक कर दें और जल्दी से जल्दी इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा दोस्त, क्योंकि एक क्वेश्चन जरूर obituary से पूछा जाता है, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा प्रिपरेशन। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ important information.
Hello friends, welcome to Affairs Cloud, we learn to lead. मेरा नाम विकास है। हमारी एक ऐप है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, आपके पास ऐसा पेज खुलेगा एक। उस पर आपको जाके अपनी गूगल आईडी से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ही जैसे ही आप लॉगिन करके अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो आपको एक विंडो ऐसी दिख जाएगी। इस विंडो में आपको देखेंगे तो आपको Current Affairs का एक सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको Current Affairs, इस पर क्लिक करते ही आप हमारे Current Affairs के सेक्शन में आ जाएंगे। हमारा Current Affairs का जो सेक्शन है, जो हम आपको कोर्स प्रोवाइड करते हैं एप्लीकेशन में, बहुत अच्छा कोर्स है। आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। टू मैं आपको बता देता हूँ, ये कोर्स ऐसा है कि आपको कम से कम एक ही क्वेश्चन आप कम से कम चार से पाँच बार रिवाइज करेंगे, इतना हेल्पफुल रहने वाला है आपके लिए। देखते हैं हम आपको क्या प्रोवाइड करते हैं। हम आपको Current Affairs Hindi में प्रोवाइड कर रहे हैं और हिंदी के साथ साथ हम इंग्लिश में भी प्रोवाइड करते हैं। जो कंटेंट होता है वो भी हिंदी में लिखा होता है। पहली चीज़, हम आपको डेली Current Affairs प्रोवाइड कर रहे हैं। डेली PDF मिलेगी आपको, डेली आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। आपको डेली के बीस क्वेश्चन मिलेंगे जिसको पढ़ के आप जिसकी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये बहुत हेल्पफुल होता है रिवीजन में। क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे आपको Current Affairs के, Current Affairs format, question answer के फॉर्मेट में। फिर ऐसे ही आपको वीकली मिलेगा, जो आपके पूरे वीक के क्वेश्चंस, आप डेली क्वेश्चंस आपको PDF मिलेगी, उनमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनका आपका एक तो क्विज हुआ करेगा हर वीक। पचास क्वेश्चन का क्विज बहुत होता है आपको, पचास क्वेश्चन वीक के मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए। उसके साथ साथ क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको हिंदी की ई बुक प्रोवाइड होगी, जिसमें आपको सारे पैराग्राफ वाइज या फिर एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको सारे वीक के Current Affairs मिलेंगे।
ऐसे ही फिर तीसरा हम आपको प्रोवाइड करेंगे मंथली PDF. PDF आपकी हिंदी में ही होगी, आपको टॉप 100 क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, ठीक है। जो पूरे महीने के 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको एक PDF प्रोवाइड की जाएगी, उसमें मिलेंगे। वो आपको क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में भी प्रोवाइड होंगे। तो आप देख रहे हैं हम आपको कितनी अच्छी चीज़, और ये आपका पूरा एक साल का कोर्स होता है। आपको दो कोर्स के ऑप्शन मिलेंगे, एक तो होगा फॉर 1 ईयर, एक होगा फॉर 2 ईयर। अगर आप न्यू एस्पिरेंट हैं, आपको मतलब अभी आपने प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट की है, तो I will suggest आप 2 साल का कोर्स परचेज करें। बट आप एक रेगुलर एस्पिरेंट है और पढ़ रहे हैं तो आप 1 साल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इसकी बात ये है कि हम आपको अलग बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं। बैंक से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे सब इसमें हम अपना कोर्स में कवर कर देते हैं। बहुत अच्छा कंटेंट होता है, कंटेंट में आपको कोई शिकायत नहीं होगी एंड डेली अपडेट होता है, आपको डेली PDF मिलेंगी, उसकी भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे तो हम वेरियस एग्जाम्स की PDF भी प्रोवाइड करती हैं, जो आपको आगे क्वेश्चंस, आप आगे पेपर सॉल्व करने में बहुत हेल्प मिलेगी। अब कुछ क्वेश्चंस होते हैं जैसे कि कई सारे इंपॉर्टेंट डेज हो गए महीने के, फिर बुक्स और ऑथर्स, कौन सी बुक रिलीज हुई है, कौन सी ऑथर ने क्या बुक अभी पब्लिश की है, फिर उसके बाद इंडेक्सेस हो गए, रिपोर्ट्स हो गई, ठीक है, फिर कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया है या कोई योजना आई है, तो ये काफ़ी सारे टॉपिक्स होते हैं। तो ये टॉपिक वाइज Current Affairs भी हम आपको 20 टाइप के PDF प्रोवाइड करते हैं, जिसमें 20 अलग-अलग टॉपिक्स होते हैं और ये आपको हर महीने अपडेट होती रहती हैं ये चीज़। तो सोचिए आपको कितना अच्छा पैकेज मिल रहा है, कितना अच्छा कोर्स मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो कितनी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं हम आपको। इसके अलावा स्टेट Current Affairs, हर स्टेट के Current Affairs भी आपको इंडिविजुअली प्रोवाइड होते हैं इसके साथ, ठीक है। तो देखिए हम आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन दबाना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप सभी फ्रेंड्स के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट। जैसे ही आप पेमेंट करने वाले होंगे हमारी एप्लीकेशन में, वहीं पर आपको नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। अगर वहां पर आप Vikas10 कोड डालते हैं तो आपको सीधा 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। सिर्फ Vikas10 आपको कोड उसमें यूज करना है एंड मेरी तरफ से आप सभी के लिए एडिशनल 10% डिस्काउंट। तो जाइए जल्दी से हमारे कोर्सेज को देखिए एंड उसको परचेज कीजिए। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज की हमारी पहली पर्सनैलिटी है माइकल कॉलिंस। माइकल कॉलिंस एक एस्ट्रोनॉट थे जो आपका 11 अपोलो 11 स्पेस फ्लाइट गया था मून पर, उसके टाइम के ये पायलट और वो एस्ट्रोनॉट थे। इनका नाम है माइकल कॉलिंस, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया, जिनका रिसेंटली निधन हुआ वो कौन है, अपोलो 11 पायलट और एस्ट्रोनॉट, वो है माइकल कॉलिंस। दूसरा क्वेश्चन आपको याद रखना है कि अपोलो 11 लॉन्च कब हुआ, 1969 में। और अपोलो 11 वो पहली स्पेस फ्लाइट थी जो कि यूएसए कह सकते हैं एंड नासा, जो भी ऑप्शन में आ जाए करेक्ट ऑप्शन लगा देना।
उनके द्वारा मून पे ले जाने वाले एस्ट्रोनॉट्स को पहला मिशन था, पहली स्पेस फ्लाइट थी अपोलो 11, ठीक है, 1969 में लॉन्च की गई थी एंड उसके एस्ट्रोनॉट और पायलट का रिसेंटली निधन हो गया है, वो है माइकल कॉलिंस। सेकंड, सेकंड हम बात करेंगे फॉर्मर अटॉर्नी जनरल और veteran lawyer Padma Vibhushan awardee कौन है ये? ये है सोली सोराबजी, इनका भी रिसेंटली निधन हो गया है। वेटरन कौन होता है? जो आर्मी में या पहले किसी भी आर्मी से रिलेटेड या मिलिट्री सर्विस पहले कहीं कर चुका है एंड उसके बाद वो लॉयर बने। ऑलराइट, तो वेटरन लॉयर, पद्मा विभूषण अवार्डी और फॉर्मर अटॉर्नी जनरल कौन है? सोली सोराबजी। करंट के अटॉर्नी जनरल कौन है? वो है के के वेणुगोपाल, ठीक है, वो अभी हमारे अटॉर्नी जनरल हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे पद्मा अवार्डी और सितार मास्टर पंडित देबू चौधरी की। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं। इन्होंने जो अभी इक्विपमेंट हाथ में ले रखा है बजाने के लिए वो कौन सा है? सितार। इसी वजह से इनको सितार मास्टरो भी बोला जाता है और ये पद्मा अवार्डी रह चुके हैं, ठीक है, इनका रिसेंटली निधन हो गया। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पद्मा देबू चौधरी किस, किस गिटार, किस इक्विपमेंट को प्ले करते थे, तो वो है सितार। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे national award winning film maker K V Anand की। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनका भी अभी निधन हो गया एट द एज ऑफ 54। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे, और ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको मार्क करके चलिएगा जरूर से। यह है आपका former Jammu and Kashmir governor Jagmohan का निधन हो गया। ये पद्मा विभूषण अवार्डी भी रह चुके हैं, ठीक है। पूछा जा सकता है कि उनको पद्मा अवार्ड तो सब पढ़ लेते हैं कि वो पद्मा अवार्ड ही हैं। रीजन ये है मेनली ये पढ़ाने का कि कौन सा अवार्ड मिला, क्योंकि क्या होता है आपसे एग्जाम में पूछ लेगा कि उनको पद्मा अवार्ड तो मिला लेकिन कौन सा पद्मा अवार्ड मिला, चार पद्मा अवार्ड है, तो उनको पद्मा विभूषण से सम्मानित करा गया था, ठीक है। ये तो थे former Jammu and Kashmir. Current के अभी देखो, पहले तो स्टेट थी, अब उसको जम्मू एंड कश्मीर को क्या यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिल गया है। तो स्टेट में हमने पढ़ा है कि स्टेट में तो आपका गवर्नर होता है, लेकिन यूनियन टेरिटरी में क्या होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो अभी वहां पे जम्मू एंड कश्मीर के करंट लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, वो है मनोज सिन्हा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एरोनॉटिकल साइंटिस्ट, काफी famous aeronautical scientist Manas Bihari Verma ji के बारे में, जिनका अभी रिसेंटली निधन हो गया। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा इनसे रिलेटेड कि वो कौन से फेमस एस्ट्रोनॉटिकल साइंटिस्ट थे जिनका अभी रिसेंटली निधन हुआ, और वो है बिहारी वर्मा जी। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है फाउंडर ऑफ राष्ट्रीय लोकदल और former union minister Ajit Singh. आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं ये, इनको याद रखिएगा। इनका नाम अजीत सिंह का भी रिसेंटली निधन हो गया है। ये फाउंडर ऑफ राष्ट्रीय लोकदल रहेंगे, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। Former union minister and chief या फिर फाउंडर ऑफ राष्ट्रीय लोकदल चौधरी अजीत सिंह का निधन हो गया at the age of 82 Gurgaon Haryana में। कोविड नाइन्टीन की कॉम्प्लिकेशंस की वजह से इनका निधन हुआ। और ये किनके बेटे हैं? ये former prime minister Chaudhary Charan Singh के बेटे हैं, ठीक है। और ये पहले इंडियन हैं जो कि पॉलिटिक्स में आए और प-, पहले आईआईटीएन है जो पॉलिटिक्स में आए, ठीक है। फिर ये कहां से बिलोंग करते हैं? मेरठ, यूपी से। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे former union minister Matang Sinha की, ठीक है। मतंग सिन्हा ये एक फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर और कांग्रेस लीडर रह चुके हैं मतंग सिन्हा, ठीक है। एंड इनका भी रिसेंटली निधन हो गया सेम कोविड नाइन्टीन की कॉम्प्लिकेशंस की वजह से। ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? ये असम से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इन्होंने ये राज्यसभा में इलेक्ट हुए थे फ्रॉम असम 1992 में और इन्होंने as a union minister of state in parliamentary affairs serve किया है 1994 से 1998। इंपॉर्टेंट चीज जो याद रखिए इनके बारे में वो ये कि ये इनको असम का ना टीवी टाइकून बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने वहां पे टीवी स्टार्ट कराया था North East television popularly known as NETV के नाम से, ठीक है। ये फर्स्ट सैटेलाइट न्यूज चैनल था असम का। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे पद्मश्री अवार्डी गुथा मुनिरत्नम जी के बारे में। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। यह है पद्मश्री अवार्डी, पूछा भी जा सकता है कि इनको कौन सा पद्मा अवार्ड मिला था गुथा मुनिरत्नम जी को, जिनका भी निधन हो गया, तो इनको पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था मुनिरत्नम, ठीक है, गुथा मुनिरत्नम जी, इनका भी निधन हो गया। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे पद्मश्री और veteran music composer Vanraj Bhatia ji के बारे में, इनका भी रिसेंटली निधन हो गया है। तो ये कौन सा, इनको कौन सा पद्मा से सम्मानित किया गया है? पद्मश्री से, और ये वेटरन म्यूजिक कंपोजर भी रह चुके हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करके चलिएगा। अगला है मॉस्को ओलंपिक और गोल्ड मेडलिस्ट रविंद्र पाल सिंह, जो हॉकी प्लेयर थे, उनका रिसेंटली निधन हो गया। मैं फिर से बता रहा हूं, देखो पूछा जा सकता है कि रविंद्र पाल सिंह किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो स्पोर्ट का नाम हॉकी, हॉकी से रिलेटेड है, पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। फिर अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये इनको गोल्ड मेडल कहाँ मिला था? ये ओलंपिक्स, मॉस्को ओलंपिक्स में इन्हें गोल्ड मेडल मिला था। कौन से ओलंपिक में मिला? मॉस्को ओलंपिक में, ठीक है। तो ये हॉकी से हॉकी प्लेयर रह चुके हैं रविंद्र पाल सिंह, गोल्ड मेडलिस्ट हैं ओलंप-, मॉस्को ओलंपिक के, इनका रिसेंटली निधन हो गया। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एमिनेंट स्कल्प्टर, राज्यसभा मेंबर और एक पद्मा विभूषण अवार्डी, इनको कौन से पद्मा से सम्मानित किया? पद्मा विभूषण से। कौन है ये? ये है रघुनाथ महोपात्रा जी, ठीक है। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनका रिसेंटली निधन हो गया।
नेक्स्ट व्यक्ति है हमारे मॉस्को ओलंपिक, ये भी मॉस्को ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट, कौन? Former hockey coach M K Kaushik, इनका भी निधन हो गया। इनको भी मॉस्को ओलंपिक में गोल्ड मेडल मिला था। किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? हॉकी से रिलेटेड है। ये अभी क्या थे? हॉकी के कोच रह चुके हैं एम के कौशिक, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि ये हॉकी के कोच रह चुके हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वो फॉर्मर हॉकी के कौन से कोच थे जिनका रिसेंटली निधन हुआ, वो है M K Kaushik. Next, next हम बात करेंगे फुर्टांटो फ्रैंको की। ये एक फॉर्मर एशियन गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं। किस स्पोर्ट में? फुटबॉल में, ठीक है। इनका डेथ हो गई 84 की एज में। तो क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाएगा कि वो कौन से former Asian gold medalist footballer हैं जिनका रिसेंटली निधन हो गया, वो है फोर्टेंटो फ्रैंको, और इनका 84 की एज में निधन हुआ। नेक्स्ट, नेक्स्ट भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान से पढ़िएगा कि सबसे ओल्डेस्ट वीमेन शार्प शूटर की बात करेंगे हम वर्ल्ड की, जो कि है शूटर दादी के नाम से जाना जाता है। उनको काफी फेमस नाम है शूटर दादी, और इनका रियल नेम है चंद्रो तोमर, ठीक है। ये 89 की ओल्ड, 89 इयर्स ओल्ड की थी जब इनका निधन हो गया। शार्प शूटर चंद्रा तोमर जी को, ये कहाँ से? यूपी से बिलोंग करती हैं। जब ये 60 साल की थी तब इन्होंने अपना शूटिंग में कैरियर स्टार्ट किया और ये वर्ल्ड की ओल्डेस्ट वीमेन शार्प शूटर बनी, ठीक है। चंद्रो तोमर जी को शूटर दादी के नाम से भी जाना जाता था, ज्यादा फेमस शूटर दादी था। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात कर देंगे अर्जुना अवार्ड की। अर्जुना अवार्ड एक विनर टीटी प्लेयर रिसेंटली इनका निधन हो गया, वी चंद्रशेखर। टीटी मतलब टेबल टेनिस, ठीक है। तो अर्जुना अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? जो व्यक्ति स्पोर्ट्स में काफी अच्छा काम करता है या फिर उन्हें काफी अचीवमेंट्स मिली तो उनको अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। तो Arjuna award winner table tennis player Chandrashekhar, V Chandrashekhar, इनका रिसेंटली निधन हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। और एक चीज और, ये कहां से बिलोंग करते हैं? ये चेन्नई तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, के आर गौरी अम्मा। के आर गौरी अम्मा ये आपकी केरला की पहली रेवेन्यू मिनिस्टर थी, केरला काफी इंपॉर्टेंट, ठीक है। केरला की पहली एक रेवेन्यू मिनिस्टर जिनका रिसेंटली निधन हो गया वो कौन है? के आर गौरी अम्मा, ठीक है। ये architect of land reforms in Kerala भी है, ये भी याद रखिएगा। Who was the architect of land reforms in Kerala? K R Gauri Amma, इनका रिसेंटली निधन हो गया, ठीक है। इसके अलावा याद रखिएगा कि फर्स्ट रिवेन्यू मिनिस्टर कौन केरला की? के आर गौरी अम्मा। इनको फेमसली किस नाम से जाना जाता था? Architect of land reform in Kerala. इसके अलावा याद रखिएगा, एक तो कि ये केरला से बिलोंग करती हैं, ठीक है। इसके अलावा याद रखना है इनको आयरलैंड, आयरलैंड आयरन लेडी भी बोला जाता है, के आर गौरी अम्मा। इनका फेम फॉन्डली नाम क्या है?
फॉन्डली नॉन एज, मतलब प्यार से लोग इनको किस नाम से जानते हैं वहां पे, आयरन लेडी और स्टॉर्मी पेट्रल, ठीक है, ऑफ केरला पॉलिटिक्स। याद रखिएगा, दो तीन चार चीज हो गई इनको। एक तो ये पहली रेवेन्यू मिनिस्टर थी केरला की, दूसरी ये आर्किटेक्ट थी लैंड रिफॉर्म्स इन केरला, इससे भी ज़्यादा the architect of land reforms in Kerala, इससे भी जाना जाता है। तीसरा इनको आयरन लेडी, आयरन लेडी भी बोला जाता है और स्टॉर्मी पेट्रल भी बोला जाता है। ऑल राइट, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट याद रखिएगा होमन बॉर्गेन, ये आपके एक वेटरन जर्नलिस्ट थे जिनका रिसेंटली निधन हुआ। इनके बारे में आइए कुछ डाटा देखते हैं। असम से ये बिलोंग करते थे और असम के काफी प्रसिद्ध राइटर और वेटरन जर्नलिस्ट होमन बॉर्गेन, इनका रिसेंटली निधन हो गया at the age of 88 due to cardiac arrest. कहां पर? गुवाहाटी, असम में। ये किस स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं, हमने बात की, असम से बिलोंग करते हैं। इनको साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था 1978 में असमीज लैंग्वेज के लिए फॉर his novel पीटा पुत्रा। याद रखने वाली बात, पीटा पुत्रा नॉवल का नाम है, जो जिसकी वजह से किनको, होमन बॉर्गेन को साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया 1978 में। ठीक है, ये इन्होंने असम सर्विस, सिविल सर्विस में भी एज अ असम के सिविल सर्विस ऑफिसर की तरह भी काम करा है। ठीक है, इन्होंने काफी सारे novels, poetry and short stories भी लिखी हैं। तो ये है आपके होमन बॉर्गेन। आगे चलते हैं, इनको भी काफी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखिएगा ये इन व्यक्ति को। ये है इंदू जैन। ठीक है, इंदू जैन आपकी चेयरपर्सन है टाइम्स ग्रुप की और ये एक पद्मा भूषण अवार्डी है जिनका रिसेंटली निधन हो गया। तो क्वेश्चन दो बनेंगे कि ये चेयर कौन, वो टाइम्स ग्रुप के चेयरमैन जिनका रिसेंटली निधन हुआ वो कौन है, इंदू जैन। और इंदू जैन को कौन से पद्मा जो कि चेयरमैन है टाइम्स ग्रुप की, उनको किस पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया था, वो है पद्मा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम कांग्रेस लीडर और former governor of Kerala and Bihar की बात करेंगे। आर एल भाटिया जी, इनका रिसेंटली निधन हो गया। ठीक है, दो स्टेट के ये गवर्नर रह चुके हैं, एक है केरला और दूसरी है बिहार। तो दोनों याद रखिएगा कि वो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि आर एल भाटिया जी जिनका रिसेंटली निधन हुआ वो किस स्टेट के गवर्नर रह चुके हैं, तो वो केरला एंड बिहार दोनों स्टेट के गवर्नर रह चुके हैं। और ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं, ये अमृतसर पंजाब से बिलोंग करते हैं, ये भी याद रखिएगा। आर एल भाटिया सर का पूरा नाम क्या है, रघुनंदन लाल भाटिया। ये सीनियर कांग्रेस लीडर और former governor of Kerala and Bihar हैं। चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी मार्क करके चलिएगा। यह है पद्मश्री अवार्डी डॉक्टर के के अग्रवाल, इनका रिसेंटली निधन हो गया। आइए इनके बारे में देखते हैं, काफी इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं ये।
ठीक है, इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट डाटा याद रखना ना वो ये है कि former national president of Indian Medical Association IMA के फॉर्मर प्रेसिडेंट जिनका रिसेंटली निधन हो गया वो कौन है? वो है डॉक्टर के के अग्रवाल या डॉक्टर कृष्ण कुमार अग्रवाल। इसके अलावा याद रखिएगा ये पद्मश्री अवार्ड है, मतलब इन्हें पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया गया था डॉक्टर कृष्ण कुमार अग्रवाल। ये प्रेसिडेंट थे आईएमए जो कि आपकी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है। ठीक है, कोविड नाइन्टीन की वजह से इनका निधन हो गया न्यू दिल्ली में। और ये कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हैं? न्यू दिल्ली से। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर और बीजेपी लीडर चनम, चमन लाल गुप्ता जी की। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, ये हैं चमन लाल गुप्ता जी। ये एक फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर थे और बीजेपी लीडर थे जिनका रिसेंटली निधन हो गया। अब veteran Bharatiya Janata Party leader and former union minister passed away at his residence in Gandhinagar, Jammu and Kashmir. इनका जन्म कलीत जम्मू एंड कश्मीर में हुआ था। अगर इनकी बात करें, इन्होंने as a member of Jammu and Kashmir legislative assembly 1972 में और बिटवीन 2008 से 2004 सर्व 14 सर्व किया। He was elected as the Lok Sabha member from Udhampur constituency Jammu में 1996 में, 1998 में और 1999 में। इन्होंने तीन बुक्स को ऑथर किया। एक है संसद में जम्मू कश्मीर, दूसरा है संसद में डेढ़ वर्ष और तीसरी है मेरे प्यारा प्रयास। ठीक है, ये तीन बुक इन्होंने ऑथर की गई थी और ये तीनों हिंदी में लिखी गई थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे फॉर्मर राजस्थान सीएम। सीएम आपका चीफ मिनिस्टर, तो चीफ रा, राजस्थान के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर जिनका निधन हो गया वो है जगन्नाथ पहाड़िया जी। ठीक है, याद रखिएगा। Veteran Congress leader and former chief minister of Rajasthan Jagannath Pahadia ji passed away. Covid nineteen की वजह से इनका निधन हो गया 89 की एज में, और कहां पर? राजस्थान में। ठीक है, आपको ये याद रखना है कि ये राजस्थान स्टेट से ही बिलोंग करते हैं, पूछा जाए तो आपको। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको मार्क करके चलिएगा। द्रोणाचार्य अवार्डी, जो फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्डी थे कोच, उनका क्या नाम है? ओपी भारद्वाज सर। आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, इनका रिसेंटली निधन हो गया। फिर ये इंडियन बॉक्सिंग के कोच रह चुके हैं। पूछा जा सकता है कि ओपी भारद्वाज जी किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? ये बॉक्सिंग से रिलेटेड है और ये द्रोणाचार्य अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया था। द्रोणाचार्य अवार्ड कोच को मिलता है। ठीक है, जो कोच अच्छा काम करता है या फिर उसका कोई शिष्य या फिर उसका कोई भी बच्चा आगे कोई मेडल लाता है या किसी भी ओलंपिक में काफ़ी अच्छा मतलब सक्सेसफुल होता है, तो उन कोच को सम्मानित करने के लिए द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया जाता है उनको। तो ये इंडिया के पहले, इंडियन बॉक्सिंग के पहले द्रोणाचार्य अवार्डी कोच थे ओपी भारद्वाज सर। ठीक है, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये वीडियो का ना जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहा जाता है वो ये है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो, ये सबसे ज्यादा।
आइए देखते हैं सुंदरलाल बहुगुणा जी के बारे में। ये एक इन्वायरमेंटलिस्ट है। इन्वायरमेंटलिस्ट कौन होता है? जो इन्वायरमेंट का ध्यान रखता है, पेड़ पौधे अच्छे से लगाता है, उनकी केयर करता है, ऑलराइट, जो नेचर से ज़्यादा जुड़ा रहता है। तो सुंदरलाल बहुगुणा जी ये सर आपके एक इन्वायरमेंटलिस्ट, इन्वायरमेंटलिस्ट थे जिनका निधन हो गया रिसेंटली। एक चीज़ याद रखना इनके बारे में, इनको पद्मा विभूषण से सम्मानित किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2009 में, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको 1981 में बोला था पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित करने के लिए, लेकिन इन्होंने मना कर दिया कि मुझे इससे सम्मानित ना करें। लेकिन फिर 2009 में गवर्नमेंट ने सुंदरलाल बहुगुणा को पद्मा विभूषण से सम्मानित किया, ये ज़रूर से याद रखिएगा, ठीक है। ये किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? ये उत्तराखंड, उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। ये एक इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, गांधीयन हैं, एक और एक पद्मा विभूषण अवार्डी हैं। क्या नाम है इनका? सुंदरलाल बहुगुणा। और कोविड नाइन्टीन कॉम्प्लिकेशंस की वजह से इनका निधन हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या याद रखनी है कि एक इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, गांधीयन है और पद्मा विभूषण पद्मा विभूषण अवार्डी हैं, ठीक है। किस स्टेट से बिलोंग करते हैं? उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। इनको पद्मा विभूषण 2009 में मिला था। 1981 में पद्मश्री अवार्ड देने की कोशिश करी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, लेकिन उन्होंने मना कर दिया, ठीक है। फिर इन्होंने चिपकू मूवमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था और एंटी टेरी डैम मूवमेंट में भी। चिपकू मूवमेंट में इन्होंने स्लोगन दिया था ecology is the permanent economy. और इसके अलावा याद रखिएगा इन्हें राइट लाइवलीहुड अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था 1987 में अपनी चिपकू मूवमेंट के लिए, ठीक है। चलो आगे नेक्स्ट है युआन लोंगपिंग। युआन लोंगपिंग को China's father of hybrid rice भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि China's father of hybrid rice किनको बोला जाता है, वो है युआन लोंगपिंग। या फिर China's father of hybrid rice जिनका रिसेंटली निधन हो गया वो कौन है? युआन लोंगपिंग। आपसे वाइस वर्सा उल्टा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, नेम दे देंगे एंड फिर ऑप्शन में दे देंगे कि China's father of hybrid rice, hybrid wheat, hybrid and pulses, काफ़ी कुछ ऑप्शन दे देंगे आपको, उसमें से चूज करना होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक फ्रीडम फाइटर के भी, एच एस दोरस्वामी जी के बारे में। इनका रिसेंटली निधन हो गया है। ये एक फ्रीडम फाइटर हैं, जर्नलिस्ट हैं, सोशल वर्कर हैं एच एस दोरस्वामी, जिनका निधन हो गया 104 की एज में, ठीक है। ये बेंगलोर कर्नाटका से बिलोंग करते हैं। इन्होंने ये अपनी कुछ पब्लिकेशन हाउस रन करते थे जिसका नाम है साहित्य मंदिरा, ठीक है, एंड इंडियन नेशनलिस्ट पेपर जिसका नाम है पौरावनी, ठीक। फिर इसके अलावा ही join the freedom struggle at the young age और इन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट में भी पार्टिसिपेट किया था और इनको 14 साल की जेल हुई थी 1943 से 1944 के बीच में। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे prime minister, former prime minister Danish country के पॉल श्लूटलर की। इनके रिसेंटली निधन हो गया, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं। Danish, former Danish prime minister Poul Schlüter ये है, ठीक है, इनका रिसेंटली निधन हो गया। इनके बारे में आप डाटा देखें, मेन यही याद रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि फॉर्मर डेनमार्क के प्रेने प्राइम मिनिस्टर जिनका रिसेंटली निधन हो गया वो कौन है? पॉल श्लुटलर। आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे डेनिश लिखा है तो डेनिश का मतलब यहाँ पे जैसे इंडियन, अ, इंडिया के लोगों को इंडियन कहा जाता है, वैसे ही डेनमार्क के लोगों को डेनिश कहा जाता है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसने ये बोला long time Danish prime minister, मतलब डेनमार्क के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर कौन? पॉल श्लुटलर, जिनका रिसेंटली निधन हो गया। ऑलराइट, याद रखने की क्वेश्चन है ये।
तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा नंबर 9677333862 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.